वाव अमेजिंग आप देख सकते हो टोटल 110 रुपे मिल चुके हैं और ये मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ आप खुद लाइप परोब के साथ देख सकते हैं होम स्क्रिन पर आकर वैसे अपकी बार मैंने जादे वर्ट्स लिखे हैं तो देखते हैं कितना रुपे मिलता है थोड़ा से टाइम लेगा और बॉम आप देख सकते हैं टोटल 250 रुपे as a reward मिल चुका है जो कि कम माल की बात है आप होम इसकिन पर देख सकते हैं दोस्तो आज मैं आपके लिए एक ऐसे कम माल की ओनलाइन अर्निंग एफ वेबसाइट ढूट कर लाया हूँ जिस पर आप टैपिंग करके महिने के कम से कम 40 से 50 जर रुपे तक एजली कमा सकते हैं आपने आज तक जितने भी ओनलाइन टैपिंग वर्क देखा होगा मैकसिमम उनमें से फेक होते हैं जिन सा आपका सिर्फ टाइम बेस होता है और अर्निंग तो छोड़ी दो आपका एक रुपे का भी फायदा नहीं होता है बट आज जो मैं आपको प्लैटफॉर्म बैठे डारेक्ट ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हो तो यह वीडियो बिलकुल आपके लिए है चाहिए आप स्टुडेंट हो हाउस वाइफ हो जॉब्लेस हो लडगा लड़की कुछ भी हो ड़सान मैटर कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यह ऑनलाइन टैपिंग वर्क सब डिक्वार्मेंट है अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपको करना क्या है कहां पर करना है तो मैं आपको बदा रहा हूं देखो आपको कहानिया लिखना है रिफ्टोरी नोवल लिखना है जिसमें आप बहुत सारी क्यों सकते हैं जैसे इसलिए वीडियो को कंप्लीट आरंट ज़रूर देखना क्योंकि सब कुछ step by step complete बताया हूँ अल्राइट देखो इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइट किया है जैसे फॉर्स पार्ट में हम complete platform या mobile आपके बारे में जानेंगे like platform पर क्या-क्या features मिलते हैं benefits मिलते हैं कैसे आप खुद platform को use कर सकते हैं और सबसे most important आप कैसे platform से पैसे कमा सकते हैं और आपको पैसे कैसे मिलेंगे सब कुछ आप जानोगे second part में हम कुछ important tips and tricks guidelines के बारे में जानेंगे ताकि आप easily पैसे कमा सको all right now come to the point देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आपने pocket fm के बारे में तो सुनाई होगा अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दू pocket fm काफी popular app है जिस पर 100 million से भी जादे downloads हैं वो भी काफी अच्छी rating के साथ तो आप सो सकते हो इनका platform किस level का होगा इन्हें सब को देकर इन्होंने writers को support करने के लिए pocket fm ने pocket novel app and website launch किया है जो कि आप देख सकते हैं ये जो pocket novel app है writers को पैसे देता है कहानिया, stories, novels लिखने के लिए ये writers के लिए बहुत बड़ी opportunity है अगर आपको कहानिया, stories, novels लिखना पसंद है तो आप इस platform पर अपना एक career बना सकते हैं चैर pocket novel एक ऐसा app या platform है जहाँ पर आप कमाल के बहुत सारी interesting novels, कहानिया विल्कुल free में पढ़ सकते हैं और यही नहीं बलकि आप अपनी खुद की कहानिया, stories, novels, हिंदी में लिखकर काफी अच्छा-कासा revenue generate कर सकते हैं मन्थली पैसी कमा सकते हैं चलो इस platform के बारे में सब कुछ डीटेल में जानते हैं सबसे पहले आपको description में दिये गए लिंक से pocket novel की website पर आना है इस platform से बहुत सारे लोग already जुड़े हुए हैं जो कहानिया, अपनी stories, novels लिखते हैं और महिने के 40 से 50 हर पर तक अराम से कमा लेते हैं यहाँ पर कुछ लोगों ने अपना success story share किया है जो कि आप देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं और मैं आपको बता दो, इन्होंने खुद लिखा हुआ है अपनी website पर earn up to 10 lakh rupees in a year जो कि मजाक नहीं है सच में बहुत जबर्जस platform है आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ लोगों ने novels लिखा है जो कि काफी popular है जैसे आप पर 82 million plus views, 65 million, 62 million, 52 million और ऐसे बहुत सारे हैं जो कि काफी popular है अब आपको यहाँ start writing पर click करना है जिससे आप direct writer benefit program के page पर आजाओगी इस page पर आपको बताया गया है कि आपको यहाँ पर दो तरीकों से earning होने वाली है सबसे पहला है revenue और दूसरा है incentive चलो इन दोनों को थोड़ा समझते हैं देखो आपको revenue तम मिलेगा अगर आपने जो भी stories, novels, कहानिया लिखा है अगर वो audio book के लिए select होती है तब आपको minimum 25% revenue share मिलेगा जो कि आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है minimum 25% lifetime revenue share और हाँ revenue उनके readers के दोवारा इन sponsor के जाता है जो कि आप यहाँ पर click करके सब कुछ पर सकते हैं दूसरा है incentives देखो इसमें तीन परकार के incentive होते हैं जैसे new novel bonus, daily update bonus and completion bonus चलो तीनों को थोड़ा समझ लेते हैं ठीक है पहला है new novel bonus देखो इसमें जो new users होते हैं जो new writers होते हैं यह उनके लिए होता है अगर आप new novel bonus पाना चाते हैं तो आपको minimum 30,000 words के stories, novels या कहानिया लिखना होगा और मैं आपको बता दू अगर आप 30,000 सब्द पूरे कर लेते हैं तब आप writer benefit program WBP के लिए eligible हो जाते हैं मुझे पता है कि आपको लगेगा कि यह बहुत ज़्यादा सब्द हैं बड़ सच बताओ तो जब आप कहानिया लिखने बैठोगे तो आपको पता ही ने चलेगा कि आपने इससे भी ज़्यादा लिख दिया है देखिए अगर आप सच में लिखने के सौखीन है तो आप इससे भी ज़्यादा लिख दोगे जब आप कहानी लिखना सुरू करोगे ना तो आप words की गिंती भूल जाओगे इतनी बड़ी बड़ी stories होती हैं आपके दिमाग में नए-नए thoughts आते जाएंगे आप लिखते जाओगे जोड़ जोड़ कर इसमें आपको मिनमम 3,000 रुपे का बोनस मिलता है बट अपरोबल के समय आपके सब्दों के हिसाब से पैसे मिलेंगी आप ज़्यादा लिखोगे तो इससे अधिक भी मिल सकता है और आपकी novels या कहानी में adult या non-fiction content अलाओ नहीं है तो इन सब का आप ध्यान रखें बाकी तो आप सब पढ़ सकते हैं दूसरा है daily update bonus अगर आप daily publish कर रहे हैं लिख रहे हैं या फिर new chapter अड़ कर रहे हैं बिना एक भी दिन मिसके लगतार non-stop publish कर रहे हैं तब आपको full incentive मिलता है इसमें आपको 10 पैसे per word के हिसाब से मिलता है मतलब suppose अगर आप कुछ दिनों तक लगतार publish कर रहे हैं जैसे लगतार 5 दिनों तक 10 दिनों कुछ ऐसा लगतार कर रहे हैं तब आपको केवल इतने दिनों का full incentive मिलता है आप 10 पैसे per word के हिसाब से calculate कर सकते हैं अगर आप बिना एक भी दिन मिसके लगतार 30 दिनों तक publish कर रहे हैं तब आपको यहां strict incentive मिलता है बाकी आप सब पढ़ सकते हैं थर्ड है half incentive अगर आप daily publish नहीं कर पा रहे हैं तब आपको half incentive मिलता है वैसे यहां पर सब कुछ दिया गया है जो कि आप खुद पढ़ कर समझ सकते हैं अब बात करते हैं तीसरा completion bonus के बारे में इसमें होता क्या है अगर आप अपने कोई story को complete कर लेते हैं तो इनके editors आपके story को check करेंगे, review करेंगे अगर वो सही पाई जाती है, खुद की real पाई जाती है और वो select हो जाता है इनके platform पर noble के लिए तब आपको words count के अधार पर rewards मिलता है और यहां पर बहुत सारे चीजे हैं जैसे काम के से करता है, उसके सभी steps बताए गए है और यहां पर FAQ भी दिया गया है मतलब आप हर टाइप के question answer बढ़कर समझ सकते हैं आपको almost सभी answer मिल जाएंगी खेर अब हम बात करते हैं, कैसे आप अपना account create कर सकते हैं और कैसे आप हिंदी में कहानिय लिखकर पैसी कमा सकते हैं सब कुछ मैं live करके दिखाऊंगा और पैसी कमा कर दिखाऊंगा जो की आप भी easily कर सकते हैं इसके लिए आपको यहां start your journey पर क्लिक करना है फिर आपको अपना यहां पर number लिखना है and continue पर क्लिक करना है फिर आपके पास जो OTP जाएगा उसको यहां पर लिखना है and continue पर क्लिक करना है और आपको यहां पर writers account create करने के लिए आपको अपना नाम, email id और अपनी language चूज करना है मैं अपने नुसार हिंदी सेलेक कर दूँगा इसके बाद about में आपको अपने बारे में लिखना है जैसे मैं यहां पर writer लेकर continue कर दूँगा अब आपका account create हो गया है congratulations आप हमारे इस YouTube चैनल को subscribe कर लेजिए अगर अच्छा लगे तो like भी कर दीजिए खेर अब आपके सामने एक ऐसा dashboard open हो जाएगा जहां से आप सब कुछ कर सकते हो थोड़ा इन सब को explore करते हैं इसके बाद मैं live proof के साथ सब कुछ करके दिखाऊंगा जिसके लिए आप video देख रहे हो ठीक है यहां से आप अपने सभी novels को देख सकते हैं जितने भी आपने publish किया होगा यहां से आप writer benefits के बारे में सब कुछ पढ़ सकते हैं जो कि मैंने आपको बता दिया है income पर click करके आप अपने earnings देख सकते हैं अभी हमने कुछ भी नहीं किया है इसलिए यहां पर कुछ भी नहीं देख रहा है सब कुछ अंधेरा है बट कुछ समयवाद उजाला होगा इसके बाद आप यहां writers academy पर click करके इनके सभी free courses को देख सकते हैं सब कुछ detail में बता गया है लाइक कहानी लिखने से लेकर सब कुछ अब मैं आपको एक novel create करके दिखाता हूँ वैसे मैं आपको बता दो मैंने already एक हिंदी में story google doc में लिखकर रखा हूँ ताकि मैं आपको example के साथ दिखा सकूँ और आप easily सब कुछ समझ आओ आप ध्यान से देखो मैंने story का title हिंदी में description English में description सब कुछ लिखकर रखा है साथ मैंने जो story लिखा है मैं इतने words लिखने है फिर words धिरे धिरे बढ़ता जाएगा अब मैं अपने story को copy करूँगा और यहाँ पर paste कर दूँगा जो कि आप देख सकते हैं और हाँ मैं आपको बता दो same चीज़ को आप direct mobile app से भी कर सकते हैं बहुत यसान है आप यहाँ से text की color change कर सकते हैं मैं सब का कर दूँगा आप भी अपने अनुसार कर सकते हैं अब आपको यहाँ publish पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ nobel का details भरना है जैसे यहाँ पर तो title same रहेगा बट आप change भी कर सकते हैं language में हिंदी select करने के बाद अब आपको यहाँ category choose करना है आप अपने story का नुसार choose कर सकते हैं मेरे जो कहानी है वो एक drama की तरह है तो मैं इससे select कर दूँगा इसके बाद सब category में mail drama select कर दूँगा अब आपको यहाँ पर story का source description हिंदी में लिखना है आप इस sample के हिसाब से लिख सकते हैं मैं copy करके यहाँ पर प्रेस कर दूँगा अब आपको यहाँ content declaration के हिसाब से 3 पर select करना है यहाँ से आप अपने story के image cover को change कर सकते हैं और लगा सकते हैं आप चाहें तो use default पर click करके change भी कर सकते हैं वैसे automatic AI की help से लग जाता है जो कि आप बात में देख सकते हैं finally अब आपको save पर click करना है वाउ आप देख सकते हो हमने जितने भी सब लिखे थे उससी के हिसाब से पैसे मिले है as a reward जो कि आप home skin पर आकर देख सकते हैं हमने केवल 316 words लिखे हैं उसी के हिसाब से पैसा मिला है आप यहाँ पर देखो लिखा है complete 30,000 words चलो एक और chapter add करके देखते हैं इस पर आपको click करना है देखो हमने जो आपको बताया था ना कि AI की help से automatic अबर change हो जाता है जो आप देख सकते हैं हमने जो publish किया था उसका chapter यहाँ से आप देख सकते हैं खेर मैं new chapter पर click करूँगा यहाँ पर chapter का title और कहानी पैस कर दूँगा जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही easy to use है अब यहाँ पर देखो मैंने cable 791 सब लिखा है उसी के हिसाब से पैसा या reward मिलेगा अब जैसे मैं publish पर click करूँगा थोड़ा से time लेगा वाव amazing आप देख सकते हो total 110 रुपे मिल चुके हैं और यह मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ आप खुद live probe के साथ देख सकते हैं home screen पर आकर मैंने total 110 तब लिखे थे उसी के साब से 110 रुपे as a reward मिला है चलो मैं एक और chapter अड़ करके कुछ और extra earn करके दिखाता हूँ फिर से आपको इस पर click करना है पहले की तरह से मैं अपने story के title को कहानी को यहाँ पर copy pass करके लिख दूँगा मैंने अपने ही नाम को use करके story लिखा है आप चाहें तो पढ़ सकते हैं अब मैं publish पर click करूंगा वैसे अब की बार मैंने जादे words लिखे हैं सो देखते हैं कितना रुपे मिलता है थोड़ा से time लेगा and boom आप देख सकते हैं total 250 रुपे as a reward मिल चुका है जो की कम माल की बात है आप home screen पर देख सकते हैं हामने total 3600 सब्दों की कहानी लिखा है और इस सिस्थे में 250 रुपे मिल चुके हैं आप आपको सब कुछ clear हो गया होगा अब आपने जो भी कहानीय लिखा है यहाँ पर click करके देख सकते हैं दोस्तो अगर आप सच में इंट्रस्टेड हैं और कहानिया लिखकर पैसे कमाना चाते हैं तो इस opportunity को बिलकुल मिसमत करिएगा यहाँ पर आप अपना एक career बना सकते हैं और हाँ इस platform की सबसे अच्छी बात यह है आप mobile phone, laptop, tab, किसी भी device से कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर हमारा first part complete होता है now let's move on to the second part देखो मैं आपको कुछ tips and tricks बता रहा हूँ आप ध्यान से देखो और समझो जब भी आप कोई कहानी लिखो तो आपको ऐसा कहानी लिखना है जिसका कभी ending ना हो मेरा मतलब आप हर एक chapter को end की जिए बट ending में भी कुछ ऐसा end कीजिए जिसका end ही ना हो तभी तो लोग next part next chapter का wait करेंगे आप हर chapter के end में कुछ ऐसा suspense करेट करके जाओ कि अगला दिन भर सोचता रहे कि आखिर next chapter में क्या होगा कभ आएगा next part जैसे की टेवी सेल में होता है I hope आप समझ सकते हैं what I am telling you right दूसरा tips यह है कि आप जब भी कोई story लिख रहे हो तो आप बिल्कुल भी copy paste मत कीजिए बट आप कहीं से ideas inspiration ले सकते हैं और उसी किसा आप से अपने खुद के कहानिया लिख सकते हैं अगर आप direct copy paste करोगे तो आपका कोई फायदा नहीं होगा एक रूपय का भी फायदा नहीं होगा इसलिए आप अपना खुद का unique link हैं और हाँ अगर आपको chat GPT AI की help से हिंदी में, English में या फिर किसी भी language में कहानिया लिखना सीखना है या फिर कुछ creative stories, ideas, outline लेना चाहते हैं तो आप हमें direct comment कर सकते हैं या फिर Instagram पर message कर सकते हैं मैं आपको सब कुछ बता दूँगा अगर इस topic पर ज़्यादा comment आएगा तो मैं full video बनाऊँगा और राइट दोस्तो वीडियो कैसा लगा I hope आप सबको वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा अगर आपको सच में कुछ सीखने को मिला है valuable content लगा है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा आपने दोस्तों तक पहुंचाइए उन लोगों की help करिये जिनको ज़रूथ है स्टाइब की वीडियो का क्योंकि आपका एक छोटा से स्टेप सच में आपका एक छोटा से स्टेप काफी लोगों की help कर सकता है अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को ज़रू स्टाइब करें मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक लिए keep learning and keep exploring thank you so much for watching this video this is the Dostarip signing out